नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, प्रधानमंत्री ने पिछले दिनों एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि काबू में भीड़ और टीकाकरण की रफ्तार यही तीसरी लहर को बचा सकती है। दरअसल नीति आयोग ने भी स्पष्ट कर दिया है कि जिस तरीके से विदेशों में मामले जो हैं कोरोना के बढ़ रहे हैं, तीसरी लहर तो आकर ही रहेगी। अगर मैं कुछ देशों की बात करूँ जहाँ पर वैक्सीनेशन की प्रक्रिया 50 परसेंट से ऊपर दोनों वैक्सीन, दोनों डोज जो है एक वैक्सीन की लग चुकी है। हालाँकि भारत में अगर बात करें तो मात्र पाँच फीसदी लोगों को ही वैक्सीन की दोनों डोज जो है वो लग पाई है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि और कितना वक्त जो है वैक्सीनेशन में भारत को लगेगा। इजराइल की बात करें तो वहां पर कुछ इलाके रेड जोन में चले गए हैं। यूके की बात करें तो यहाँ पर शुक्रवार को पैंतीस हजार नए मामलों की पुष्टि हुई। अमेरिका में डेल्टा वेरिएंट ने तबाही मचा रखी है। कुल नए केसेस जो वहां मिल रहे हैं उसमें 80 से पचासी फीसदी केस डेल्टा वेरिएंट्स के ही मिल रहे हैं। स्पेन का भी हाल बुरा है। विश्व के अलग-अलग हिस्सों में तीसरी लहर की दस्तक जो है हो चुकी है। डब्ल्यू एच ओ ने बयान जारी कर कहा है कि कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, भीड़ भाड़ में जाने से बचें। और इस बीच झारखंड के स्वास्थ्य विभाग ने जो सैंपल्स भुवनेश्वर लैब्स को भेजे थे पहले, उस सैंपल्स की रिपोर्ट आई। अप्रैल से लेकर 9 जून तक जो झारखंड से केसेस की रिपोर्ट भेजे गए थे, जो सैंपल्स तीन सौ चौंसठ कुल सैंपल्स भेजे गए थे, जिसमें कि 328 की रिपोर्ट आई। पलामू, रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग, धनबाद के ये सैंपल्स थे, जिसमें कि 204 डेल्टा वेरिएंट्स के सैंपल्स मिले हैं, तिरसठ कप्पा वेरिएंट के, 29 अल्फा और 32 अन्य वेरिएंट्स हैं। यानी कि कोरोना का अलग-अलग वेरिएंट्स यानी कि अलग-अलग स्वरूप लोगों को परेशान कर रहा है। कहीं ज्यादा संक्रामक और पहले से ज्यादा रणनीति जो है वो बदलनी पड़ रही है। झारखंड में चूंकि ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि लोग ये जानना चाहते हैं कि अनलॉक 6 की गाइडलाइंस जो है वो कब यहां पर आएगी, इसमें कितना वक्त लगेगा, अनलॉक 6 की गाइडलाइंस में कितना वक्त लगेगा, कितना समय लगेगा, ये लोग जानना चाहते हैं। सरकार ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को 1 जुलाई से जब आगे बढ़ाया था, उसमें साफ तौर पे कहा था कि अगले आदेश तक अनलॉक की यही गाइडलाइंस जो है राज्य में लागू रहेंगी। छूटों को लेकर जो लोग अपने दूसरे राज्यों में जाना चाहते हैं, बस सर्विस ढूंढ रहे हैं, उनको मायूसी ही हाथ लगी है, क्योंकि सरकार ने अभी तक दूसरे राज्यों तक बस सर्विसेज की परमिशन नहीं दी है।
अब बात करते हैं कि आखिर अनलॉक 6 की गाइडलाइंस क्यों नहीं आ रही है। झारखंड सरकार समीक्षा बैठक के दौरान जिस तरीके से कोविड के जब केसेस ज्यादा थे उस समय भी छूट को देने का काम किया, लेकिन अभी जब कोविड के केसेस कम हो गए हैं, ऐसे में झारखंड सरकार क्यों नहीं छूट दे पा रही है अनलॉक की गाइडलाइंस को लेकर? सवाल बहुत बड़ा है। और जब हमने स्वास्थ्य विशेषज्ञों से बात करने का प्रयास किया, जो हमारे सूत्र हैं, सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि 12 जून से 21 जून तक के जो सैंपल्स भुवनेश्वर लैब्स को भेजे गए। अब चूंकि जो अलग-अलग वेरिएंट्स होते हैं दोस्तों, उन, उनकी जो रणनीति भी बनती है वो अलग-अलग बनती है। अगर डेल्टा वेरिएंट्स का पता समय पर झारखंड में चल गया होता तो मेरे हिसाब से जितनी मौतें झारखंड के अंदर हुई वो शायद ना हो पाती। और कहीं ना कहीं इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण था कि भुवनेश्वर लैब से हमारी जो जांच रिपोर्ट है वो देर से आई थी। वहां पर एक अब चूंकि जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीनों की जरूरत जो है वो पड़ती है, लैब्स, भुवनेश्वर लैब्स प्रतिष्ठित, काफी बड़ा, अलग-अलग जगहों के सैंपल्स को जांच करना बड़ी जिम्मेदारी का काम। जीनोम सीक्वेंसिंग कोई आसान प्रक्रिया है नहीं, इसके मशीनों की किल्लत, चूंकि झारखंड में तो मशीन है ही नहीं तो फिर इस पे क्या बात करें। लेकिन दोस्तों सरकार से सवाल तो पूछा जा सकता है कि हमारे टैक्स पेयर के पैसों का सरकार तीसरी लहर के खिलाफ लड़ाई में किस तरीके का इंतजाम करने जा रही है। अभी तक जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीनें न होना इट इट इज इंडिकेटिंग कि झारखंड की सरकार कितनी गंभीर है। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं 12 जून से 21 जून तक के जो सैंपल्स भुवनेश्वर लैब्स में भेजे गए हैं, अभी तक उसकी रिपोर्ट्स जो है वो नहीं आई है। रांची से उनचास सैंपल्स भेजे गए थे, एमजीएम से तिरासी, इटकी यक्षमा आरोग्यशाला से 20 सैंपल्स भेजे गए थे और फिर 15 जून को कहीं ना कहीं हजारीबाग से बावन सैंपल्स वहां भेजे गए हैं, पलामू से 25, दुमका से 20। विभाग को अभी तक इसकी जांच रिपोर्ट जो है वो नहीं मिल पाई है। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि डेल्टा प्लस चूंकि जांच में अभी तक अभी तक झारखंड के अंदर एक भी डेल्टा प्लस वेरिएंट्स की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन ये जो 12 जून से लेकर 21 जून तक के सैंपल्स हैं, इसमें झारखंड सरकार को लग रहा है कि हो सकता है कि इसमें डेल्टा प्लस वेरिएंट्स हो, क्योंकि डेल्टा के बारे में ही कहा जाता है कि 170 गुना नॉर्मल कोरोना वायरस से ये ज्यादा खतरनाक है। ऐसे समय में डेल्टा प्लस की क्या कहानी हो सकती है आप सब समझ सकते हैं। डेल्टा प्लस काफी संक्रामक है, ये सभी जानते हैं। किस तरीके से देश के अलग-अलग राज्यों में, राज्यों के अलग-अलग हिस्सों में डेल्टा ने तबाही मचाई और उससे भी ज्यादा खतरनाक जिसकी कि तीसरी लहर में बात हो रही है वो है डेल्टा प्लस।
आप देखेंगे विश्व के अलग-अलग जगहों पर बहुत सारे वेरिएंट्स जो हैं एक साथ लोगों की इम्यूनिटी को तोड़ रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि दो डोज वैक्सीन के लेने के बाद भी आप 100% सेफ नहीं है डेल्टा से। यानी कि हाँ, ये है कि दोनों डोज वैक्सीन की ले लेने के बाद जो है एक अच्छी खासी इम्यूनिटी लोगों में बन जाती है, लेकिन फिर भी भीड़ भाड़ से बचने के लिए जिस तरीके से स्वास्थ्य मंत्रालय ने तंज कसा है, स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि जब भी हम लोग ये सुना रहे हैं कि कोरोना की तीसरी लहर आने वाली है तो लोग समझ रहे हैं कि मौसम की भविष्यवाणी हो रही है। अच्छा दोस्तों, एसबीआई की एक ताजा रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट में जो चीजें हैं वो आपको समझनी चाहिए। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि अगस्त के लास्ट वीक और सितंबर के शुरुआत में देश में तीसरी लहर में कोरोना केसेस की संख्या पीक पर जा सकती है। यानी कि सितंबर में एसबीआई की रिपोर्ट, और चूंकि पिछली बार जब एसबीआई की रिपोर्ट आई थी तो अमूमन सारी चीजें उसमें सही हो रही थी, इस बार की एसबीआई की जो रिपोर्ट है वो तमाम विशेषज्ञों के डेटा आधारित रिसर्च के बाद की गई है और उसमें अगस्त में कहा गया है कि तीसरी लहर आएगी। रिपोर्ट में तीसरी लहर से कम प्रभाव हो भारत पर, इसके लिए कहा गया है कि कोरोना टीकाकरण पर जोर देना होगा, कोविड प्रोटोकॉल मानने की भी जरूरत बताई गई है। अब देखने वाली बात होगी कि झारखंड सरकार किस तरीके से आगे बढ़ती है। अनलॉक 6 को लेकर जो लोग पूछ रहे हैं, स्कूल कॉलेजेस को लेकर जो लोग पूछ रहे हैं, कोचिंग को लेकर जो लोग पूछ रहे हैं, अभी तक चूंकि guidelines नहीं आई है, यानी कि समीक्षा बैठक नहीं हो पाई है, तो ये अब अगले 7 से 15 दिन हो सकता है वही guidelines को बढ़ा दिया जाए, यानी कि पूरे जुलाई स्कूल खुलने के चांसेस जो है वो नहीं है। अगस्त में भी स्कूल खुलने के चांसेस नहीं रहेंगे, क्योंकि तीसरी लहर को लेकर झारखंड सरकार बेहद गंभीर बयानबाजी कर रही है। अब देखने वाली बात होगी कि तीसरी लहर जब आएगी तो किस तरीके से झारखंड सरकार जो है वो लड़ाई लड़ेगी अपनी। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। अगर आपको कुछ सलाह सुझाव देना है तो कमेंट में जरूर दिया कीजिए, मैं कमेंट्स को पढ़ता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।